नमस्कार मित्रों, एक चीज तो भारत जैसे देश में स्पष्ट हो चुका है, यदि आपको राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है तो ये कानून, ये संविधान आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते हैं, बाकी आपको संरक्षण ही मुहैया कराएंगे। एक ऐसा ही मसला सामने निकल कर आया है जिसमें पूरी तरह से शासन प्रशासन संलिप्त पाए गए हैं। 17 जनवरी 2016 की घटना को मैं आप लोगों को याद दिलाऊं। rohit vemula नाम का एक छात्र था जो दलित था, उसने आत्महत्या कर लिया हैदराबाद यूनिवर्सिटी में। वो पीएचडी हैदराबाद यूनिवर्सिटी से कर रहे थे। और सोचिए, जो चार्जशीट दायर किया गया है कोर्ट में, उसमें यह कहा गया है कि rohit vemula जो है कि दलित था ही नहीं, ठीक है। उसके बाद ये भी दिखाया गया है कि इनका किसी प्रकार का कुछ भी शोषण नहीं हुआ है, ना कोई मानसिक या शारीरिक दबाव बनाया गया है। जब इनको पता चल गया कि यूनिवर्सिटी का प्रशासन जान चुका है कि मैं दलित नहीं हूँ, तो अब मेरे ऊपर चार्जेस लगेंगे, ठीक, मेरी जो पीएचडी है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी और वो मुझे निकाल देंगे। पर दोस्तों, इससे हट के भी है, क्योंकि जब rohit vemula के माता-पिता तेलंगाना सरकार के पास जाते हैं तो वहाँ के मुख्यमंत्री पूरी तरह से उनके परिवार के लोगों को आश्वासन देते हैं और जो भी उनके सपोर्ट में जो भी छात्र विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, ठीक है, कि उनको जो है न्याय मिले, उनको भी उन्होंने आश्वासन दिया है कि मैं फिर से जांच बैठाऊंगा, फिर से किसी दूसरे विभाग को जो है ये जिम्मेदारी सौंपी जाएगी, आप लोग निश्चिंत रहें। सोचिए, एक ऐसा छात्र जिसने जेआरएफ को दो बार क्वालिफाई किया और जब वो एमएससी में एडमिशन लेने गया बंदा, तो ऑल इंडिया जो रैंक होता है 5वें नंबर पे होता है। और एक चीज और है, आ, ये यही नहीं था कि बंदा बस जो है पढ़ाई तक ही सीमित था, आंबेडकर छात्र संघ का ये बंदा एक्टिव सदस्य भी था। इसके माध्यम से क्या होता है कि यदि कोई दलित लड़का है, वो पठन पाठन करना चाहता है, उसके पास पैसे नहीं है, तो इसके माध्यम से उन्हें सपोर्ट किया जाता है। यदि उनका कहीं भी शोषण हो रहा है तो इसी संघ के माध्यम से उनके लिए आवाज़ उठाई जाती है, ये काम होता है। पर आपको बता दें, हॉस्टल में ही कुछ छात्रों से मतभेद होता है, मारपीट होती है। उसके बाद जो यूनिवर्सिटी प्रशासन है वो पूरी तरह से इनको जो हॉस्टल होता है उससे इनको निष्कासित कर दिया जाता है। उसके बाद यूनिवर्सिटी के कुलपति बदल दिए जाते हैं कुछ दिनों के बाद, फिर इनको जो है छात्रावास में बुलाया जाता है, पर इनके ऊपर तमाम तरह के पाबंद लगा दिए जाते हैं कि आप सार्वजनिक जगहों पर नहीं जा सकते हैं, इनके रूम में नहीं जा सकते तो वहां नहीं जा सकते हैं। इस तरह के तमाम तरह के इनके ऊपर जो है बंदिशें लगा दी गई। पर दोस्तों, इससे भी भयानक मसला था।
इससे बहुत बड़ा भयानक मसला था जब अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और अंबेडकर छात्र संघ सदस्यों के बीच में मारपीट होता है, तो वो अखिल भारतीय विद्यार्थी जो परिषद के सदस्य थे वो सहयोग के लिए जाते हैं सिकंदराबाद के जो सांसद रहते हैं बंडारू दत्तात्रेय। जब उनके पास वो जाते हैं तो वो जानते हैं आजकल के जो नेता हैं उनको क्या चाहिए, मिर्च मसाला चाहिए, जिसके माध्यम से उनकी भी थोड़ी सी ख्याति बढ़े, उनका भी कीर्तिमान बढ़े, थोड़ा सा ये सब बढ़े। और ये लंबे समय से चला, जितनी भी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी हैं वहाँ पे राजनीतिक पार्टियां पूरी तरह से पैंट बना के बैठी हुई हैं। उन्हीं राजनीतिक पार्टियों के पोषण की वजह से वहाँ पे जो चुनाव होते हैं वही करवाते हैं। ठीक, हालांकि ये सही भी है, जो हमारे देश के जो विद्यार्थी हैं, युवा वर्ग हैं, जब वो यूनिवर्सिटी में ये सारी चीज़ें सीखेंगे, फिर पढ़ लिख कर जब संसद की तरफ, विधानसभा की तरफ रुख करेंगे, तभी तो हमारे देश को कुछ नया मिलेगा, तभी तो बेहतर होगा रोजगार के लिए, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, क्योंकि वो आधुनिक शिक्षा प्राप्त करके आ रहे हैं और उनसे बढ़िया कोई नहीं जान सकता कि देश का संचालन कैसे करना है, समाज को कैसे बनाकर चलना है। ठीक है, उनके पास नए एजेंडा होंगे, नए मुद्दे होंगे, वो जाति, धर्म, मंदिर, मस्जिद के नाम पर वोट नहीं मांगेंगे, एक दूसरे को लड़ाकर वोट नहीं मांगेंगे। हालांकि यही हुआ। उसके बाद जानते हैं बंडारू जो दत्तात्रेय सिकंदराबाद के उस समय एमपी रहते हैं, वो क्या करते हैं, मानव संसाधन विकास मंत्री जो स्मृति ईरानी जी रहती हैं उनको एक लेटर भेजते हैं और पूरी तरह से कहते हैं कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी में देशद्रोही हो रहा है, ठीक उसी प्रकार की हिंसाएं हो रही हैं, गतिविधियां पाई गई हैं जिस प्रकार से जेएनयू में पिछली कुछ दिनों से पाई गई हैं। उसके बाद सोचिए इस बंदे के ऊपर, इस लड़के के ऊपर इतनी पाबंदियां लगा दी गई कि आप सोच नहीं सकते। तो इनको कितना डिस्टर्ब किया गया। सामान्य परिवार का लड़का, गरीब तबके का लड़का है, दलित लड़का है, पर अपने मेहनत और काबिलियत के बल पर उसने वहां तक पहुंचा, मुकाम हासिल किया, पर वास्तविक लड़ाई से वो हार गया। उसे नहीं पता था यदि मैं अपने अधिकारों की मांग कर रहा हूं तो यहाँ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो निर्मम तरीके से मेरी हत्या कर देंगे या मुझे उकसाएंगे, मैं खुद मर जाऊंगा। सोचिए इतने पढ़े लिखे छात्र को कितना ये हरास किए होंगे, मेंटली और फिजिकली कितना टॉर्चर किए होंगे कि ये कदम उठाना पड़ा। और यही जो बंडारू दत्तात्रेय है इस वर्तमान में हरियाणा के राज्यपाल हैं। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के कुछ तथाकथित नेताओं के द्वारा इसे बचाया जा रहा है और ये पूरी तरह से गलत है। जहां न्याय की बात हो, भले ही आपके परिवार का सदस्य यदि उस घटना में, उस प्रकरण में आरोपित पाया जाता है तो संविधान के अनुसार उसके ऊपर भी जो इंडियन पेनल कोड है उसके हिसाब से उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। आपको बचाने का कोई अधिकार नहीं है। यही सारी चीजें हैं, इसीलिए इस समय बवाल चल रहा है। पर याद रखिएगा दोस्तों, आज दलित की बात नहीं है, जो छात्र होता है वो किसी जाति धर्म का नहीं होता है मित्रों। वो एक जिस नई दुनिया में वो प्रवेश करता है एक प्रयोगशाला होता है। वहाँ से जब छात्र निकलेगा तब एक बेहतर सुनहरा भविष्य हमारे समाज को, हमारे देश को देगा। पर कुछ नेतागण ऐसे हैं कि पहले ही उनको निवाला बनाकर खा लेते हैं, जिसकी वजह से ये इस प्रकार के हादसे हमारे देश में आ रहे हैं। कहीं पे मॉब लिंचिंग, मॉब लिंचिंग जानते हैं सबसे ज्यादा किस बात पर होता है? गाय को लेकर, हिंदू मुस्लिम को लेकर, ठीक इस प्रकार के मॉब लिंचिंग है हमारे देश में। और उसके बाद क्या रिजल्ट मिलता है? सामूहिक हत्या करके भाग गए, उसके बाद कुछ नहीं। सोचिए, तो मुझे यही लगता है कि भारत सरकार को एक नई सिरे से इसकी जांच करनी चाहिए, जिससे हम भारतीय चाहे किसी भी जाति धर्म के हों, सरकार के प्रति हमारी निष्ठा बनी रहे। तो आज कितना।